Hello guys, I hope you all are good. तो आज हम देखेंगे कुछ important phrasal verbs. तो आज की जो phrasal verbs है वो है स्टैंड बेस्ड। तो स्टैंड मतलब क्या होता है? खड़ा होना। इसके साथ कोई प्रीपोजिशन लग गई तो उसका जो मीनिंग है वो क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। इसे हम phrasal verbs कहते हैं, ठीक है। जब किसी वर्ब के साथ कोई प्रीपोजिशन लगती है तो पहली फ्रेजल है, वर्ब है स्टैंड बाय। इसका मतलब क्या होता है? To help and support someone in a difficult situation. मतलब मुश्किल समय में किसी की सहायता करना या उसको सपोर्ट करना, ये मीनिंग देता है स्टैंड बाय। जैसे कि इस एग्जाम्पल है यहाँ पे, my parents always stood by me during difficult times in my career. जब मेरा मुश्किल समय था मेरे करियर का, उस टाइम पे जो मेरे पेरेंट्स थे वो मेरे साथ खड़े रहे या उन्होंने मुझे सपोर्ट किया, ठीक है। तो ये होता है स्टैंड बाय होना, किसी के साथ सपोर्ट में खड़े रहना, तो ये होता है। अगली फ्रेज है स्टैंड आउट। इसका मतलब क्या होता है? To be better than others, मतलब आप अलग खड़े हो, ठीक है ना। बाकी, बाकी लोग अलग खड़े हैं और आप अलग खड़े हो, मतलब अलग खड़े रहने का मतलब क्या है? आप बेटर देन अदर्स हो, ठीक है ना। तो ये होता है स्टैंड आउट। इमेज में भी दिख रहा होगा, ये जो बाकी बल्ब लेटे हुए हैं और ये उनसे अलग है, ये बिल्कुल खड़ा है, मतलब ये बेटर देन अदर्स है। तो जैसे एग्जांपल यहाँ पे, it is the structure and body of this wine that makes it stand out. मतलब जो इसका स्ट्रक्चर है, जो इसकी बॉडी है इस वाइन की, जो इसे क्या करता है, और उनसे अलग करता है, डिफरेंट करता है, ठीक है, या उससे बेटर करता है। तो ये होता है स्टैंड आउट। अगली फ्रेज है स्टैंड फॉर। इसका मतलब क्या होता है? To support an idea और अ कॉज। मतलब किसी के आइडिया को या कोई रीजन है उसको सपोर्ट करना, ठीक है, उसके लिए खड़े रहना, उसका साथ देना, ये होता है स्टैंड फॉर होना किसी के आइडिया के लिए, ठीक है। आपके माइंड में कोई आइडिया है उसका अगर कोई सपोर्ट करे, जैसे कि that non government organisation has always stood for freedom of the press. वो गैर सरकारी संगठन प्रेस की स्वतंत्रता के लिए हमेशा खड़े रहे, ठीक है ना। तो ये मीनिंग होता है स्टैंड फॉर का। अगली फ्रेज है स्टैंड बैक। इसका मतलब क्या होता है? To move away from someone और something, specially in a dangerous situation. Stand मतलब क्या होता है? खड़ा होना, बैक मतलब पीछे। तो अगर किसी को पीछे हो, खड़ा होने के लिए कहा जाए तो क्यों कहा जाता है किसी को पीछे रहने के लिए? अगर कोई उसको कोई सिचुएशन डेंजरस लगे या क्या लगे, रिस्की लगे, वहाँ पे हम यूज करेंगे स्टैंड बैक। जैसे if you are ever confronted by a spitting cobra, stand back at least ten feet and protect your eyes. यदि आपका सामना कभी स्पिटिंग कोबरा से हो तो कम से कम दस फीट पीछे हो जाएं और अपनी आंखों की रक्षा करें, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, स्टैंड बैक मतलब पीछे हटना। या फिर mama told the children to stand back as she lit the fireworks. मम्मा ने बच्चों को कहा कि पीछे खड़े हो जाओ क्योंकि वो क्या कर रही थी, फायरवर्क्स को लिट कर रही थी, मतलब वो पटाखे जला रही थी, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, स्टैंड बैक मतलब पीछे हटना किसी डेंजरस सिचुएशन को देखते हुए। अगली फ्रेज है स्टैंड ऑफ। इसका मतलब क्या होता है, confrontation stops for a period of time. किसी के साथ अगर आपका झगड़ा हो रहा हो, लड़ाई हो रही हो और सामने वाला भी बिल्कुल सेम पावर वाला है, ठीक है, तो दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, एक स्टैंड ऑफ हो जाएगा, मतलब कुछ गतिरोध हो जाएगा, ठीक है ना। ना वो आपको मार पाएगा ना आप उसको मार पाओगे। तो ऐसे में क्या हो जाता है, आपस में स्टैंड ऑफ हो जाता है। जैसे इंडिया जैसे इंडिया और चाइना के बीच में कई बार स्टैंड ऑफ हो जाता है, ठीक है ना। दोनों ही युद्ध के लिए आते हैं लेकिन आमने सामने खड़े हो जाते हैं। इमेज में भी दिख रहा होगा सबने एक दूसरे पर बंदूकें तानी हुई हैं लेकिन कोई किसी को मार नहीं सकता क्योंकि एक दूसरे पर सबकी बंदूकें हैं, ठीक है ना। तो ये होता है स्टैंड ऑफ करना, कि कुछ समय के लिए गतिरोध करना। एक और मीनिंग भी देता है ये स्टैंड ऑफ, क्या, to keep at a distance, मतलब एक डिस्टेंस पर खड़े रहना, स्टैंड ऑफ करना, ठीक है ना। तो ये भी एक सेंस देता है ये आ, आ, क्या है, स्टैंड ऑफ। एग्जाम्पल है इसका, stand off between the diplomats of the neighbouring देशों के डिप्लोमेट्स के बीच गतिरोध, ठीक है।
पड़ोसी देशों।
तो ये होता है स्टैंड ऑफ, गतिरोध को कहा जाता है, ठीक है। अगली फ्रेज है स्टैंड इन। इसका मतलब क्या होता है, to do somebody's job while they are absent, मतलब किसी दूसरे के स्थान पर काम करना जब वो एब्सेंट हो, उसके स्थान पर वर्क करना, ये होता है स्टैंड इन करना। जैसे our geographical teacher was ill last week so they found another teacher to stand in for him. जो हमारा जियोग्राफिकल टीचर था वो पिछले हफ्ते बीमार था, इसलिए उसने एक और टीचर को अपने स्थान पर ढूंढा, ठीक है। तो ये होता है स्टैंड इन करना। अगली फ्रेज है स्टैंड ओवर। इसका मतलब क्या होता है, to stand very close to someone in order to supervise them, मतलब किसी के काफ़ी नज़दीक खड़ा होना, आ, किस इरादे से, उनको सुपरवाइज करने के इरादे से, ठीक है ना। तो ये होता है स्टैंड ओवर करना। जैसे कि टीचर होता है वो जब एग्जाम होता है वहाँ पे साथ आपके शोल्डर के ऊपर खड़ा होता है, ठीक है, आपके शोल्डर के साइड में, और ऊपर से ऑब्जर्व करता है। तो ऐसे टाइम पर जो स्टूडेंट होता है काफ़ी कंफ्यूज हो जाता है, जो स्पीड आनी चाहिए उतनी स्पीड नहीं आ पाती है टीचर, क्योंकि टीचर ऊपर से ऑब्जर्व कर रहा है। तो ये होता है स्टैंड ओवर करना, ठीक है ना। अक्सर होता है, जैसे इमेज में दिख रहा होगा। तो ये होता है स्टैंड ओवर। स्टैंड ओवर मतलब क्या होता है, किसी को सुपरवाइज करना काफ़ी क्लोजली।
जैसे my mum always stand over me while I do my homework which drives me crazy. जो मेरी मम्मा है वो हमेशा मेरे स्टैंड ओवर रहती है, मतलब काफ़ी क्लोजली मुझे ऑब्जर्व करती है मेरे जब मैं काम कर रहा होता हूँ, और वो मुझे क्या कर देता है, पागल कर देती है, ठीक है। ये मुझे ड्राइव्स मी क्रेजी, तो ये होता है स्टैंड ओवर। अगली फ्रेज है स्टैंड अप फॉर। इसका मतलब होता है to support a person or idea which is criticise. किसी पर्सन को सपोर्ट करना, उसके आइडिया को जो क्या है क्रिटिसाइज किया गया है, या उसके साथ खड़ा होना अगर कोई किसी को पीट रहा है, ये होता है स्टैंड अप फॉर। एक होता है स्टैंड अप, ये स्टैंड डाउन का अपोजिट है। आगे फॉर लग जाए तो ये क्या हो जाएगा, किसी के साथ खड़ा हो, किसी के आइडिया को सपोर्ट करना, या किसी को कोई क्रिटिसाइज कर रहा है उसके साथ उस टाइम पे उसका सपोर्ट करना, ठीक है ना। तो ये होता है स्टैंड अप फॉर। जैसे unions must unite on this issue and stand up for the workers. जो यूनियन है, ठीक है, उससे यहाँ पे यूनाइट होने की ज़रूरत है इस इशू पर, और, और जो वर्कर्स हैं उनकी जो मांगे हैं या फिर जो उनका आइडिया है उसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगली फ्रेज है स्टैंड अराउंड। इसका मतलब होता है नॉट वर्क, मतलब अगर आप सीधे खड़े हो, ठीक है, कुछ भी कर नहीं रहे हो, कोई एक्टिविटी नहीं है, उसे कहा जाता है स्टैंड अराउंड करना, ठीक है ना। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा, ये क्या है, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ये सिर्फ खड़े हैं, अपनी आ, सीट का इंतज़ार कर रहे हैं कि जब ये लड़की उठेगी तो हम वहाँ पे बैठेंगे, ठीक है ना। तो स्टैंड अराउंड मतलब किसी के चारों ओर सिर्फ खड़े रहना, सिर्फ इंतज़ार करना अपनी बारी का, कुछ भी ना करना, ठीक है। तो ये होता है। जैसे people were standing around waiting to get inside the theatre. जो लोग थे वो स्टैंड अराउंड थे, मतलब बाहर सिर्फ खड़े थे, कुछ भी नहीं कर रहे थे, सीधे स्टील स्टैंड स्टील थे और इंतज़ार कर रहे थे थिएटर के अंदर जाने का। तो स्टैंड अराउंड मतलब कुछ भी ना करना, सीधे खड़े रहना, ठीक है ना, या इंतज़ार करना। अगली फ्रेज है स्टैंड बाय। इसका मतलब होता है वेट करना, ठीक है। एक मीनिंग क्या था इसका, किसी के साथ खड़ा रहना, ठीक है ना, किसी के सपोर्ट में खड़े रहना। दूसरा मीनिंग है इसका आ, वेट करना, ठीक है, या इंतज़ार करना। दो मीनिंग थे स्टैंड बाय के, एक खड़ा रहना किसी के सपोर्ट में, दूसरा क्या है स्टैंड बाय होना, मतलब किसी चीज़ का इंतज़ार करना। सपोज कुछ बैड हो रहा है किसी के साथ, ठीक है, कुछ something bad is happening with someone and you are just on looker, ठीक है, आप सिर्फ उसे देखे, सिर्फ देख रहे हो, कोई एक्शन ले नहीं पा रहे हो, ठीक है ना, ऐसे टाइम पर उसको स्टैंड बाय कर रहे हो, ठीक है, समथिंग बैड इज हैपनिंग और आप सिर्फ उसका इंतज़ार कर रहे हो कि कुछ अच्छा हो जाए, तो वो होता है स्टैंड बाय करना, ठीक है ना, वेट करना। जैसे we can not stand by while millions of people starve. बहुत सारे मिलियंस ऑफ पीपल वो क्या कर रहे हैं, वो भूख से मर रहे हैं और हम जो है ऐसे ही इंतज़ार नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो ये है।
अब इनको एक बार ज़रा हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है ना। स्टैंड बाय, तो स्टैंड बाय का क्या था, दो मीनिंग थे इसके। एक क्या था, to help and support someone in difficult situation. दूसरा मीनिंग क्या था, इंतजार करना, वेट करना, ठीक है। तो ये दोनों ही आप ध्यान रखना। अ, अगली फ्रेज है स्टैंड आउट, मतलब अलग खड़े हो रहे हो। स्टैंड आउट मतलब आप किसी से बेहतर बनने की कोशिश कर रहे हो, to be better than others, वो होता है स्टैंड आउट। स्टैंड फॉर, किसी के सपोर्ट में खड़े होना, ठीक है ना, किसी का आइडिया है, कॉज है, कोई रीजन है, उसको सपोर्ट करना, तो ये होता है स्टैंड फॉर होना। स्टैंड बैक मतलब बैक मतलब पीछे, पीछे खड़ा होना। कब खड़े होंगे, अगर कोई डेंजरस सिचुएशन आपके सामने आ रही है और फिर उसके उससे देखते हुए आप पीछे हट जाओ, ठीक है ना। To move away from someone और समथिंग, तो किसी चीज़ से दूर भागने को कहा जाता है स्टैंड बैक। स्टैंड ऑफ, इसका मतलब क्या होता है, confrontation stops for a period of time, मतलब गतिरोध को कहा जाता है स्टैंड ऑफ। कुछ देर के लिए जो विराम होता है स्टैंड ऑफ, वो होता है स्टैंड ऑफ, ठीक है। जैसे stand off between the diplomats of the neighbouring countries. Stand in, इसका मतलब क्या है, to do somebody's job while they are absent, किसी के स्थान पर काम करना, मतलब इन मतलब अंदर, तो किसी के स्थान पर इन होना, अंदर होना, स्टैंड इन होना, ठीक है ना, ये होता है stand in. Stand over, to stand any very closely, ठीक है, किसी के बिल्कुल नज़दीक खड़े होना और सुपरवाइज करना, ये होता है स्टैंड ओवर करना। स्टैंड अप फॉर, ये क्या था, to support a person और आइडिया विच इज क्रिटिसाइज, मतलब किसी को कोई क्रिटिसाइज कर रहा है, ठीक है, और आप उसके सपोर्ट में खड़े हो जाओ, ठीक है ना। जैसे unions must unite on this issue and stand up for the workers, तो ये होता है स्टैंड अप करना। और स्टैंड अप मतलब क्या था, खड़ा होना, और स्टैंड डाउन नीचे, ठीक है, इसका अपोजिट था आपस में। स्टैंड अराउंड, इसका मतलब क्या होता है, नॉट वर्क, सिर्फ खड़े रहना, ठीक है ना, आ, और इंतजार करना, तो ये होता है स्टैंड अराउंड। स्टैंड अराउंड और एक दूसरा मीनिंग क्या है, स्टैंड बाय। इन दोनों में डिफरेंट क्या है, यहाँ पे भी तो वेट है, इसमें भी नॉट वर्क है, लेकिन स्टैंड बाय में क्या है, कुछ something bad is happening and you are just looking, ठीक है ना। ये, ये क्या था, स्टैंड बाय था, और स्टैंड अराउंड आप कुछ भी नहीं कर रहे हो, इंतजार कर रहे हो नॉर्मली, ठीक है। तो यही था बेसिक डिफरेंस। तो ये हो गया आज के phrasal verbs. तो गाइज एक आपके लिए है, अगर विद स्टैंड, इसका क्या मीनिंग है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। अगर आपको कुछ पता है कि विद स्टैंड क्या होता है, इसका मीनिंग क्या है, अगर आगे विद लगे पीछे स्टैंड लगे तो इसका मीनिंग क्या होगा, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना। एग्जाम्पल लिख सको तो एग्जाम्पल भी लिख देना। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। If you like the video please like, subscribe and share the video.